हेलो स्टेंज आए देखते हैं चेप्टर फाइब की आच्वी हेडिंग गैसों का अलगत सिध्धान्त के बारे में मैं मनी सुप्ता अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ देखे दोस्तों यहां हमने अनेक नियम बायल नियम चाल्स नियम आधिकाध्यन किया जो पर प्रियोग का प्रियोग सावधानी प्रुवक करने पर हम पाते हैं कि कोई कि निकाय विभिन परिश्यतियों में कैसे विवहार करता है जो भी सिध्धानत आपको बताए गए उसके आधार पर हम यह पा रहे हैं कि कोई निकाय जो है वह अलग-अलग परिश्यतियों में कैसा विवहार करता है कैसे कारिया करता है जब प्रायोगी टथ्य अस्थापित ह जाते हैं तब बैग्ज्यानिक यह जानने के लिए उस्वक रहते हैं कि निकाय इस प्रकार का बेवहार क्यों करता है ठीक है जब कोई नियम बन जाता है उसके बाद बैग्जानित यह जानने की कोशिज करते हैं कि निकाय जो है उस नियम का पालन क्यों कर रहा है जैसे उधारन की रूप में देखें गैस नियम बताते हैं कि जब डाप बढ़ाया जाता है तब गैस संपिडित होते हैं परंत हमें यह भी जानना चाहिए कि जब गैस संपिडित की जाती है तब उसके आणवी कस्तर क्या होता है इन प्रष्णों को उत्तर देने के लिए एक सिधान्त बनाया गया यह सिधान्त हमारे अलोकनों को अच्छी तरह समझने के लिए समझने में एक मारल का कार्य करता है ठीक है वह सिधान्त जो गैसों के ब्यवहार का असपश्टी करण देता है यह परमार्वी क और आणवी कस्तर का प्रषार है ठीक है आगे देखे ज्यान से गैसों के अलुगस सिधान्त के प्रमुक जो अभिग्रित है वे कौन-कौन है इनके बारे में आपको समझाय जाएगा गैसों के अलुगस सिधान्त के प्रमुक अभिग्रित नीचे दिये गए है यह अभिग्रित उन अलुग तथा परमालुओं से संबंदित है जिनको देखा नहीं जा सकता है ठीक है जो भी अविग्रिट यहां पर दिये गए हैं जानकारियां दी गई हैं यह ऐसे अर्वों से संबंदित है जिनको देखा नहीं जा सकता है अता यह सिधान्थ गैसों के सुछमदर्सी पतिरूप सिध्धान्थ जो है वो गैसों के सुच मदर्शी परतिरूप है गैसों के अर्वा सिध्धान्थ पर अधालित गड़नाएं तथा अनुमान इनके प्रायोगी प्रिच्छनों के अनुरूप होते हैं इस माडल की संसुधि रूप को अस्थापिक करते हैं ठीक है तो आप जो है अर्वा और परमालों से संबंधित हैं जिनको देखा नहीं जा सकता है अता एस सिध्धान्थ जो है गैसों के सुच मदर्शी परतिरूप है गैसों के अर्वा सिध्धान्थ पर अधारित गड़नाएं तथा अनुमान इनके प्रायोगी प्रिच्छनों के होते हैं तथा इस माडल के संरूप संसुध रूप को अस्थापित करते हैं तो आईए अब इनके अपग्रिद को जाने पहला देखें गैस अधिक संख्या में समरूप कणों से मिलकर बनी होती है गैस जो है वो अधिक संख्या में समरूप कणों अर्थात परमाल या आयनो अड़ों से मिलकर बनी होते हैं एक अड़ इतने छोटे-छोटे तथा इतने दूर-दूर होते हैं कि गैस के अड़ों का कुल आयतन उनके मद्ध के रिक्ट अस्थान की तुल्ला में नगड़ होता है गैस के अड़ों का ठीक है गैस के अलूओं का कुल आयतन जो है उनके बीच के रिट अस्थान की तुल्ला में नगड होता है यह अविग्रहित गैसों की उच्छ संपिड़ता को ब्यक्त करता है ठीक है गैस अधिक संख्या में समरूप कड़ों एक जैसे कड़ों अर्थात परमालू या अलू से मिलकर बनी होती है एक और इतने छोटे छोटे तथा इतने दूर दूर होते हैं कि गैस के अलूओं का कुल आयतन उनके मद्ध के रिक्त स्थान की तुल्ला में नगड होता है यह अविग्रहित गैसों की उच्छ संपिड़ता को ब्यक्त करते हैं अगरा देखें सामान निताप योदाप पर गैस करों के मद्ध कोई आकर्षन बल नहीं होता है इस अविग्रित का धार्य है कि गैस प्रशारित होकर उनके लिए उपलब्ध अस्थान को पूर्त घेर लेती है तथा सामान निताप और दाप पर दरविक्रित नहीं होती है सामान निताप और दाप पर गैस कड़ों के मद्द कोई अकर्शन बल नहीं होता है इस अपग्रित का धार्य है कि गैस परशारित होकर एक्सपैंड होकर फायल कर उनके लिए उपलब दस्थान को पूर्टा घेर लेती हैं तथा सामान निताप और दापर दविक्रेत नहीं होती हैं गैस के कण लगातार गती करते रते हैं यदि वे कण इस्थी रवस्था में होते तो गैस एक निश्चित आकरित गरहण कर लेती प्रन्तु ऐसा प्रिछेत नहीं होता है ठीक है? गैस के कण प्रतेग संभोदिशा में सीधी रेखा में गमन करते रहते हैं गैस के कण जो हैं वे प्रतेग संभोदिशा में सीधी रेखा में गमन करते रहते हैं अपनी गती के दौरान ये आपस में तथा पात्र के दिवार से टकराते रहते हैं गैस के दवारा उत्पन दाब पात्र के दिवारों पर गैस के अलुओं दवारा किये गए प्रहार का ही परढाम होता है तो गैस के कण जो हैं वे प्रतेग दिशा में सिधी रेखा में गमन करते रहते हैं अपनी गती के दोरान ये आपस में और बरतन की दिवाल से टगराते रते हैं गैस के दोरा उत्पन धाव जो होता है वो बरतन की दिवारों पर गैस के अड़ों दोरा किये गए प्रहार किये गए टकर का पलडाम होता है गैस के अड़ों के मद्य संघट पूर्दा परत्यास्त होती है गैस के अड़ों के मद्य जो टंकर होती है वो पूर्दा परत्यास्त होती है अर्थात इसका तात पर यह है कि संघट से पुर्व संघट से पहले तथा संघट के बाद अड़ों की उर्जा समान रहती है गैस के अड़ों के मद्य संघट्य पूर्दा प्रत्यास्तुती है इसका तात पर यह है कि संघट्य से पूर्व तथा पसाद अड़ों की उर्जा समान रहती है संघट्य में अड़ों के मद्य उर्जा का बिनमे हो सकता है ठिक है टक्कर में अणुओं के मद्य उर्जा का बिन में हो सकता है अर्थात बिशिष्ट अणुकी उर्जा में परिवर्तन हो सकता है परन्तु कुल उर्जा इस्थिर बने रगती है यह अविग्रेट इस तत्य परधारिते की गैस का सोता सितलन या उस्मन नहीं होता है तो आप देख रहें की संघट में अणुओं के मद्य उर्जा का बिन में हो सकता है अर्थात बिशिष्ट अणुकी उर्जा में परिवर्तन हो सकता है परन्तु कुल उर्जा इस्थिर बन नहीं रहती है यह अविग्रेट इस तत्य परधारित है की गैस का सोता सितलन या उस्मन नहीं होता है यदि गैस की अड़ों की गती रुक जाए तो वे एकत्र हो जाएंगे जो वास्तिविक प्रिच्छन के विपरीत या पर्थिक्यूल होंगे ठीक है अगला देखें किसी भी समय गैस के विभिन कड़ों के बेग भिन्द भिन्द होते हैं किसी भी समय गैस के अलग-अलग कड़ों के बेग जो होते हैं वे अलग-अलग होते हैं फल्सरूप विभ भिन्द गती जुर्जाएं होती हैं इनमें यह तथ्य सही परतीत होता है क्योंकि जैसे इस अड़ु संघट करते हैं वैसे ही उनके बेगों में परिवर्त्वन हो जाता है यदि सभी अड़ु के प्रारंभीग बेग समान हो तो भी संघट के उपरान उनमें एक रूपता समाप्त हो जाती है जिसके परिडाम सरूप उनके बेग भिन्द भिन्द हो जाते हैं यह बेग लगातार परिवर्तित होता रहता है इसके बावजूद निश्चित ताप पर बेगों का बितरण समान बना रहता है यदि एक अड़ु में बिभिन्द भेग होते हैं तो उनकी बिभिन्द गती जुड़ जाए होंगी आप देख रहे हैं कि गैसों के अड़ुओं में अलग-अलग बेग होते हैं इसका आर्थ क्या हुगा है यदि एक अड़ु में बिभिन्द भेग होते हैं तो उनकी बिभिन्द गती जुड़ जाए होंगी इसी परिष्टी में हम केवल अवसत गती जुड़ जाए की बात कर सकते हैं यदि एक अड़ु में बिभिन्द भेग होते हैं तो उनकी बिभिन्द गती जुड़ जाए होंगी इस इस्ति में ऐसी परिष्टी में हम केवल अवसत गती जुड़ जाए की बात कर सकते हैं अड़ु सिध्धान्त में ऐसा माना गया है कि गैसों के अड़ु की अवसत गती जुड़ जाए उसके परमताप के समान उपाती होता है गैस के अणगों की आवसत गतीज उर्जा जो होती है वह उसके परमताप के सवान उपाती होती है ऐसा देखा गया है कि ताप बढ़ाने पर गैस का परशार होता है ताप बढ़ाने पर गैस का परशार होता है और यदि आयतन इस्थिर रखा जाए तो दाब बढ़ता है चाल सर गुलसाइक के लिए अबके अंसार गैस को गरम किये जाने पर कणों की गतीज उर्जा बढ़ जाती है जिससे ये पात्त की दिवार पर अधिक तेजी से टकराते हैं फलतर अधिक धाब उत्पन होता है तो आप देख रहें कि गैस के अड़ों की आउसत गतीज उर्जा जो है उसके परमताब के समान उपाती होती है ऐसा देखा गया है कि ताब बढ़ाने से गैस का परशार होता है और यदि आयतन स्थिर रखा जाए तो दाब बढ़ता है गैस को गरम किये जाने पर कणों की गतीज उर्जा बढ़ जाती है जिससे यह बरतन की दिवार पर अधिक तेजी से टकराते हैं जिसके कारण अधिक दाब उत्पन होता है ठीक है गैसों का अड़ों सिध्धान्ट जो है वो सैध्धान्तिक रूप से दाब आयतन के मद्द संबंध तथा गैस के नियम को प्रतिपादेद करता है ठीक है तो गैस के बारे में जो भी आपको जानकारी दी गई यह जो है दाब आयतन के मद्द संबंध तथा गैस के नियम को प्रतिपादेद करता है ठीक स्टेंट्स तो यह था आपका गैसों की अनुगत सिधान्द के बारे में और उसकी जानकारियों के बारे में ठीक स्टेंट्स मैं मुरीश गुत्ता अपने चैनल में आप पास्वागत करता हूं विडियो को लाइक करें सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों